नमस्कार, Gaon Tak Bihar देख रहे हैं आप और मैं हूं सुबोध सिंह। उत्तर प्रदेश का विधानसभा चुनाव संपन्न हो चुका है। जनता ने एक बार फिर से योगी आदित्यनाथ के नेतृत्व में भरोसा जताया है और योगी आदित्यनाथ को हर एक जाति और वर्ग का पुरजोर समर्थन मिला है, जिसकी बदौलत फिर से उत्तर प्रदेश के सीएम बनने जा रहे हैं। हालांकि चुनाव से पहले दावे की जा रहे थे कि कई जातियां योगी आदित्यनाथ के कार्यशैली से नाराज है और इस बार चुनाव में वो बीजेपी का विरोध कर सकते हैं। हालांकि सभी दावे फेल हो गए और सभी जातियों का, एक तरह से कहा जाए सभी जातियों का पुरजोर समर्थन योगी आदित्यनाथ को मिला है। इस वीडियो में हम आपको उत्तर प्रदेश के सभी 403 विधायकों के जातीय प्रोफाइल, साथ ही उनके धर्म और वर्ग, सभी बातों से आपको परिचय करवाएंगे। उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव में इस बार 403 सीटों में सबसे अधिक जिस जाति का प्रतिनिधित्व है वह है ब्राह्मण। ब्राह्मणों ने बावन विधानसभा सीटों पर जीत हासिल की है। इसमें सबसे अधिक बीजेपी के विधायक चुन के आए हैं। बीजेपी से 46 विधायक जो है ब्राह्मण चुन के आए हैं। वहीं पांच सपा गठबंधन से और एक कांग्रेस के टिकट पर जीते हैं। विधानसभा के लिए जातियों के हिसाब से दूसरे नंबर पर भाजपा के विधायक चुने गए हैं, वो है राजपूत। उनचास राजपूत जो है वो विधानसभा में जाने में कामयाब रहे हैं। इनमें से तैंतालीस भाजपा गठबंधन से हैं, वहीं चार सपा गठबंधन से हैं। वहीं एक जनसत्ता दल लोकतांत्रिक जिसके अध्यक्ष राजा भैया है वो जीते हैं और साथ ही एक बीएसपी के टिकट पर भी राजपूत उम्मीदवार जीतकर विधानसभा पहुंचा है। वहीं जातियों के हिसाब से तीसरे नंबर पर कुर्मी जाति आती है। कुर्मी जाति के इकतालीस विधायक बने हैं, जिसमें भाजपा गठबंधन से 27 और सपा गठबंधन से 13 और कांग्रेस से एक विधायक चुने गए हैं। इस चुनाव में मायावती का कद जरूर कम हुआ है, लेकिन कुल उनतीस जाटव विधायक चुने गए हैं। आपको बता दें कि मायावती जाटव बिरादरी से आते हैं। इस बार बीजेपी से 19 MLA जो है जाटव चुने गए हैं। साथ ही सपा गठबंधन से 10 विधायक जो है जाटव जाति से है। जाटव के बाद पासी समाज का स्थान आता है। पासी समाज से जीतने वालों की तादाद 27 है। 18 बीजेपी गठबंधन से और 8 सपा गठबंधन से पासी उम्मीदवार जीते हैं। साथ ही एक जो विधायक है पासी समाज का, वो जनसत्ता दल लोकतांत्रिक से चुनाव जीता है। वहीं उत्तर प्रदेश विधानसभा के लिए इस बार कुल 27 यादव विधायक चुने गए हैं, जिसमें से 24 सपा गठबंधन से और सिर्फ तीन बीजेपी गठबंधन से जीते हैं। वहीं बनिया और खत्री समाज से कुल 22 लोग चुने गए हैं। इनमें से 21 बीजेपी गठबंधन से जीते हैं और सपा गठबंधन से सिर्फ एक को सफलता मिली है। वहीं अब हम दहाई अंकों को पार करने वाली जातियों का ब्यौरा दे रहे हैं। कई अन्य पिछड़ी जातियां जिनका जिक्र ऊपर नहीं हुआ है, उनके विधायकों की संख्या 10 है। इनमें सात बीजेपी गठबंधन और तीन सपा गठबंधन से जीते हैं। इसी तरह से अन्य एससी और एसटी जातियां के विधायकों की संख्या 12 है।
ग्यारह बीजेपी गठबंधन से और सिर्फ एक सपा गठबंधन से चुनाव जीते हैं। मौर्य, कुशवाहा, शाक्य, सैनी विधायकों की संख्या इस बार चौदह है। इनमें भी भाजपा और उसके सहयोगी बहुत ज़्यादा भारी पड़े हैं और चौदह में से बारह इन्हीं के टिकटों पर जीते हैं। सपा गठबंधन के टिकट पर जीतने वालों की संख्या सिर्फ दो है। इस चुनाव में जाटों का बहुत जिक्र हो रहा था, तरह तरह के नैरेटिव तैयार किए जा रहे थे। इस बार कुल पंद्रह जाट विधायक चुनाव जीते हैं और बीजेपी गठबंधन से आठ जाट MLA बने हैं, जबकि आरएलडी और सपा गठबंधन का यहाँ भी पिछड़ गई है और उसके सिर्फ सात जाट उम्मीदवार चुनाव जीतने में सफल रहे हैं। अब हम उन जातियों के विधायकों की बात कर रहे हैं जिनकी संख्या कुल मिलाकर दहाई अंकों को पार नहीं कर सकी है। वाल्मीकि समाज से एक विधायक चुने गए हैं। इसी तरह कायस्थ समाज से तीन और धोबी से चार विधायक बने हैं। ये सभी बीजेपी गठबंधन से जीते हैं। चार विधायक राजभर समाज से है, जिनमें एक बीजेपी गठबंधन और तीन सपा गठबंधन से चुनाव जीते हैं। भूमिहारों की बात करें तो पांच भूमिहार विधानसभा चुनाव जीतने में कामयाब रहे हैं, चार बीजेपी गठबंधन से और एक सपा गठबंधन से। गुर्जरों की विधायकों की संख्या की बात करें तो सात सात गुर्जर विधायक बने हैं, जिनमें पांच बीजेपी गठबंधन से और दो सपा गठबंधन से विधायक बने हैं। कलवार, तेली, सोनार जातियों के भी सात विधायक बने हैं, जिनमें छह भाजपा और एक सपा। निषाद, कश्यप और बिंद जाति के विधायकों की संख्या आठ है और इसमें भी बीजेपी गठबंधन भारी पड़ा है और उसके छह और सपा गठबंधन के दो विधायक चुने गए हैं। कोरी जाति के आठ विधायक चुने गए हैं और सारे के सारे बीजेपी गठबंधन से जीते हैं। यूपी चुनाव में जीतने वाले लोध विधायकों की संख्या इस बार अट्ठारह है। इनमें भाजपा गठबंधन से पंद्रह और सपा गठबंधन से तीन को जीत मिली है। अगर धर्म की बात की जाए तो तीन धर्मों के लोग जो हैं वो विधायक बनने में कामयाब रहे हैं, जिनमें एक सिख, चौंतीस मुसलमान और तीन सौ अड़सठ विधायक हिंदू है। बता दें कि पिछली विधानसभा में चौबीस मुसलमान विधायक थे, यानी इस बार उनकी संख्या में दस विधायकों का इजाफा हुआ है। जहां तक मुस्लिम विधायकों की बात है तो सारे के सारे सपा गठबंधन से चुनाव जीतने में कामयाब रहे हैं। सिख समुदाय के एकमात्र विधायक बलदेव सिंह औलख बिलासपुर सीट से भाजपा के टिकट पर जीतकर विधानसभा पहुंचे हैं। अब चुने गए तीन सौ अड़सठ हिंदू विधायकों को उनकी अलग अलग श्रेणियों के हिसाब से देखें तो इनमें सबसे अधिक तादाद यानी एक सौ इक्यावन पिछड़ी जातियों के विधायक हैं। इनमें बीजेपी गठबंधन से सबसे ज्यादा नब्बे विधायक बने हैं। सपा गठबंधन के साठ और एक विधायक कांग्रेस के टिकट पर चुनाव जीता है। इसके बाद एक सौ इकतीस विधायक ऊंची जातियों के हैं। इनमें से एक सौ सत्रह भाजपा गठबंधन, ग्यारह सपा गठबंधन और एक एक बीएसपी कांग्रेस और एक जनसत्ता दल लोकतांत्रिक के विधायक चुने गए हैं।
यानी आंकड़ों के हिसाब से अगर देखिए तो मुसलमान और यादवों को छोड़ दिया जाए तो बीजेपी ने सभी जातियों के में अपनी पैठ बनाने में कामयाब रही है और सभी जातियों ने मिलकर बीजेपी को वोट किया है, जिसकी बदौलत इस बार फिर से योगी आदित्यनाथ सत्ता के कुर्सी पर विराजमान होने जा रहे हैं। हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही लाइक और कमेंट कीजिए।